Hello friends, welcome back to my YouTube channel Dinesh mathematics. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हमारा क्लास चलेगा विद्युत धारा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिजिक्स कक्षा टेंथ का फिजिक्स है, चैप्टर नंबर फोर पढ़ेंगे विद्युत धारा। तो विद्युत धारा को इंग्लिश में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं। तो विद्युत धारा समझने से पहले कुछ पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट को अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो विद्युत धारा को समझने में कोई परेशानी नहीं होगा। तो चलिए सबसे पहले उन पॉइंटों को उन पॉइंटों के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं कि आखिर वो पॉइंट कौन है, क्या है और ये हमारे लिए कैसे यूजफुल हो सकता है। ये पॉइंट जो होते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको बहुत ज़्यादा उपयोगी हो सकता है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। यहाँ पर सबसे पहली बात होती है विद्युत धारा क्या होता है। तो विद्युत धारा समझने से पहले हमको समझना होगा तत्व के बारे में। तो आप लोग तत्व के बारे में नाइन्थ क्लास में अच्छे से पढ़ के आए हो आए होंगे। तत्व जो होते हैं एक ही प्रकार के परमाणु से बने होते हैं। तत्व जो होते हैं एक ही प्रकार के परमाणु से बने होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ तत्व के बारे में हम लोग जानें। तत्व क्या होता है? एक ही प्रकार के, एक ही प्रकार के परमाणु से बने होते हैं। ठीक है, तत्व जो होते हैं एक ही प्रकार के परमाणु से बने होते हैं। ठीक है, उसके बाद ये जो परमाणु आप देख रहे हैं, परमाणु के तीन प्रमुख मौलिक कण हैं, है ना। परमाणु के तीन प्रमुख मौलिक कण हैं। परमाणु के तीन प्रमुख मौलिक कण हैं। पहला होता है इलेक्ट्रॉन। क्या होता है जी? इलेक्ट्रॉन। दूसरा है प्रोटॉन और तीसरा होता है न्यूट्रॉन। तो यहाँ पर देखिए आवेश, इलेक्ट्रॉन पर, प्रोटॉन पर और न्यूट्रॉन पर आवेश होता है। क्या होता है? आवेश। तो इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है। क्या होता है जी? ऋण आवेश होता है, यानी ऋणायन होते हैं। क्या होते हैं? और यहाँ जब प्रोटॉन आप देख रहे हैं, प्रोटॉन होते हैं घन आयन, धन आयन। क्या होते हैं जी? धन आयन होते हैं या धन आवेश होते हैं।
क्या होती है? और न्यूट्रॉन जो आप देख रहे हैं, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, ये न्यूट्रल होता है, आवेशहीन होता है। क्या होता है? आवेशहीन होता है। कौन? न्यूट्रॉन। आपसे यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि इलेक्ट्रॉन पर कौन सा आवेश होता है, तो हम लोग बोलेंगे ऋण आवेश। प्रोटॉन पर कौन सा आवेश होता है, तो हम लोग बोलेंगे धन आवेश। और न्यूट्रॉन पर कौन सा आवेश होता है, तो बोलेंगे हम लोग आवेशहीन होता है, इस पर कोई आवेश नहीं होता है। तो ये जो परमाणु आप देख रहे हैं, परमाणु पर कोई आवेश नहीं होता है, परमाणु पर कोई आवेश नहीं होता है, परमाणु पर कोई आवेश, परमाणु पर कोई आवेश नहीं होता है। अब देखिए परमाणु पर कोई आवेश क्यों नहीं होता उसके बारे में आप देखिए यहाँ ध्यान से। यहाँ जो देख रहे हैं आप लोग इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, तो परमाणु में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या बराबर होती है। परमाणु में इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है? बराबर होती है। सपोज कि यहाँ पर लेते हैं सोडियम को, तो सोडियम में ग्यारह जो होते हैं इलेक्ट्रॉन होते हैं और ग्यारह ही होता है प्रोटॉन, प्रोटॉन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रॉन पर आ गया क्या जी? माइनस चार्ज, प्रोटॉन पर आ गया प्लस चार्ज। अब इन दोनों को यदि जोड़ देते हैं हम तो क्या मिलेगा मेरा? जीरो मिलेगा। ग्यारह में से ग्यारह गया जीरो ना होगा जी, ग्यारह में से ग्यारह गया जीरो। तो ये अभी परमाणु के रूप में है। सोडियम जो है सभी किसके रूप में है? परमाणु के रूप में है। तो परमाणु पर आप देखिए तो कोई आवेश आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। तो हम बोलते हैं परमाणु जो होता है आवेशहीन होता है, परमाणु पर कोई आवेश नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए अब हुआ कि ये इस पर आवेश कब उत्पन्न होगा, आवेश कब उत्पन्न होगा, यानी सोडियम पर आवेश कब उत्पन्न होगा, यानी कोई भी परमाणु, सोडियम ही जरूरी नहीं, कोई भी परमाणु है तो उस पर आवेश उत्पन्न कब होता है? तो आवेश उत्पन्न होता है इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप, इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप। समझ में आ रहा है ना? इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के फलस्वरूप आवेश उत्पन्न होता है। क्या होता है? आवेश उत्पन्न होता है ना। जैसे हम यहाँ पर सोडियम देखिए, सोडियम देख रहे थे आप, ये क्या हुआ कि किसी कारण से एक इलेक्ट्रॉन, अभी इसके पास ग्यारह इलेक्ट्रॉन है, और ग्यारह गो प्रोटॉन भी है, है ना, ग्यारह इलेक्ट्रॉन ग्यारह प्रोटॉन भी है। तो अब देखिए किसी कारणवश ये क्या करता है कि एक इलेक्ट्रॉन दे देता है किसी को, किसी को एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकाल दिया। तो जब एक इलेक्ट्रॉन निकाला यहाँ पर, तो अब दस गो इलेक्ट्रॉन इसमें रहा, कितना इलेक्ट्रॉन रहेगा इसमें? दस। लेकिन यहाँ पर प्रोटॉन का तो त्याग नहीं ना किया है, प्रोटॉन किसी को नहीं ना दिया है, तो प्रोटॉन अभी भी कितना रहेंगे इसमें? ग्यारह प्रोटॉन रहेंगे। अब यहाँ पर दस हो गया माइनस और ग्यारह हो गया, अब जोड़िएगा तो एक प्लस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? प्लस में एक आवेश आना जाएगा जी। तो यहाँ पर जो आ गया वो धन आवेश आ गया, धन आवेश आया। कौन सा आवेश आया? धन आवेश। तो यहाँ पर अब बात कर किया जाए कि आवेश उत्पन्न कैसे हुआ, तो आवेश उत्पन्न हुआ है इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण के फलस्वरूप। इलेक्ट्रॉन यहाँ से त्यागा, तब जाके यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम गया इसमें, एक इलेक्ट्रॉन पर एक आवेश। तो यहाँ पर अगर एक इलेक्ट्रॉन है तो एक माइनस आवेश था, तो इसी से ग्यारह, तो ग्यारह का आवेश उत्पन्न होगा ना माइनस में। और प्रोटॉन में, प्रोटॉन में भी प्लस ग्यारह का होगा। तो यहाँ पर देखा जाए क्या इलेक्ट्रॉन को त्यागने से पहले तो यहाँ पर आवेश जीरो आ रहा था, क्या आ रहा था? यानी इस पर कोई आवेश नहीं था। लेकिन जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन ये त्याग देता है तो अब इलेक्ट्रॉनों की संख्या इसमें कितना हो गया? दस हो गया माइनस में, दस क्या चीज में हो गया? माइनस में। लेकिन प्रोटॉन का तो त्याग नहीं किया है, प्रोटॉन तो किसी को नहीं दिया है। तो जब प्रोटॉन किसी को नहीं दिया तो प्रोटॉन ग्यारह के ग्यारह न रहे जी। अब यहाँ पर आप जोड़ के देखिए तो दस में से ग्यारह में से दस रहे तो एक बचे ना प्लस में, तो यहाँ पर क्या उत्पन्न हो गया? आवेश। किसका बढ़ोतरी हुआ? यहाँ पर बढ़ा कौन? अब प्लस चार्ज ना बढ़ गया, प्लस ना बढ़ गया जी, तो इस पर धन आवेश उत्पन्न हो जाता है। क्या होता है? यदि अगर ये किसी से एक इलेक्ट्रॉन ले लिया होता, जैसे क्लोरीन की बात करते हैं, क्लोरीन होता कितना में सत्रह, इसमें सत्रह इलेक्ट्रॉन और सत्रह क्या होगा? प्रोटॉन होगा। समझ में आ रहा है आप लोग को? सत्रह इलेक्ट्रॉन और सत्रह प्रोटॉन होगा, ठीक है। तो अब देखिए क्या है कि यहाँ पर भी अगर आवेश देखिएगा आप अभी फिलहाल, तो यहाँ पर जीरो आवेश मिलेगा। क्या, कौन सा आवेश मिलेगा? यानी ये अभी इस पर कोई आवेश नहीं है, तो ये परमाणु के रूप में है। किसके रूप में है? अब देखिए किसी कारण से एक इलेक्ट्रॉन इसमें चला आता है, एक इलेक्ट्रॉन इसमें चला आता है, तो यहाँ पर जो पहले से माइनस में था अभी कितना हो गया? माइनस अठारह हो गया, सत्रह था ना, अब कितना हो गया? अठारह इलेक्ट्रॉन आ गया इसमें।
इलेक्ट्रॉन आएगा तो माइनस में आएगा जी। और इसमें पहले से कितना था? सत्रह प्रोटॉन। प्रोटॉन तो नहीं ना आया है, प्रोटॉन आया है क्या? तो यहाँ पर देखें तो माइनस एक आवेश क्या हो गया, बढ़ गया। अब देखिए ध्यान से, अठारह में से सत्रह गया तो एक बढ़ा ना, माइनस में बढ़ा, माइनस वाला की संख्या ज़्यादा है, यहाँ प्लस वाला की संख्या ज़्यादा है, यहाँ पर माइनस वाला की संख्या ज़्यादा है, यहाँ पे प्लस वाला, यहाँ पर माइनस वाला की संख्या ज़्यादा है। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप, इस पर धन आयन आया, इस पर ऋण आयन आ गया। कौन आयन आया? या धन आवेश है, ऋण आवेश है, धन आवेश और ऋण आवेश है। <clears throat> तो एक बात यहाँ निष्कर्ष निकल सकता है, एक बात यहाँ पर आप सोच सकते हैं कि जब इलेक्ट्रॉन को त्यागा जा रहा है, इलेक्ट्रॉन को किसी को ये दे रहा है, तो उस समय इस पर प्लस चार्ज आ जाता है। क्या आता है जी? क्या जब इलेक्ट्रॉन किसी को देगा तब, इलेक्ट्रॉन जैसे ही किसी को देगा तो इस पर एक प्लस चार्ज आता है। और यहाँ क्लोरीन की बात करते हैं तो क्लोरीन क्या कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, तो जब इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो इस पर ऋण आवेश आ जाता है। कौन सा आवेश आता है? धन आवेश आएगा इलेक्ट्रॉन त्यागने पर। जैसे इलेक्ट्रॉन कम करेगा तो माइनस की संख्या कम होगी, तो प्लस वाला तो बढ़ नहीं जाएगा, और इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो माइनस वाला की संख्या और बढ़ेगा, माइनस वाला की संख्या क्या होगा? बढ़ेगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऋण आवेश हो जाएगा। जैसे में दो कक्षाएं हैं या एक ही कक्षा है, एक कक्षा में लड़कों और लड़कियों की संख्या बराबर है, लड़कों और लड़कियों की संख्या बराबर है। सपोज अब क्या करना है कि हमको क्लास में क्लास मॉनिटर बनाना है, क्लास मॉनिटर बनाना है, तो लड़का चाहता है कि लड़का मॉनिटर बने और लड़की चाहती है कि लड़की मॉनिटर बने, ठीक है ना। लड़का चाहता है कि लड़का और लड़की चाहती है कि लड़की। अगर हम वोटिंग करा दें तो कोई मॉनिटर बन पाएगा क्या? लड़का अपना लड़का की तरफ वोट देगा, तो अगर दस लड़का ने तो दस को प्लस आ गया मान लीजिए, और दस लड़की तो दस माइनस वोट, ये भी दस वोट ला के खड़ा है, लड़का भी खड़ा है लड़की भी खड़ी है, दस दस वोट। तो ऐसे स्थिति में किसी को बनाया जा सकता है क्या? दो लड़ एक लड़की को एक लड़का को खड़ा कर दिया, बोले कि वोट दो, तो वोट दिया तो दोनों तरफ वोट आया दस दस, तो आप किसी को मॉनिटर बना सकते हैं? नहीं बन सकते हैं उस दिन। अगर हम लड़की को बनाते हैं तो ये कहेगा हमको क्यों नहीं बनाए, अगर इसको बनाते तो ये कहेगा कि हमको क्यों नहीं बनाए। तो ऐसे स्थिति में क्या होगा, ये न्यूट्रल रह जाएगा। लाइट चला गया ना, तो यहाँ पर क्या होगा, ये न्यूट्रल हो गया, ठीक है। अब क्या है कि अगर लड़की की एक संख्या भी यदि हम बढ़ा देते हैं, लड़की की एक संख्या और बढ़ा दिए तो माइनस ग्यारह हो गया। अब बताइए कि मोनिटर कौन बनेगी? लड़की बन जाएगी, लड़की बनेगी ना। क्या अब जब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देखो ये सेम यही वाला बात हो गया, माइनस वाला की संख्या बढ़ा तो ऋण आयन। अगर लड़की ना बढ़कर कोई लड़का एक और बढ़ जाता है इसमें तो कौन बढ़ेगा? अब लड़का बन जाएगा। कौन बनेगा? लड़का मोनिटर बन जाएगा ना। तो सेम कंडीशन कंडीशन यही वाला यहाँ पर है। अगर इसमें इलेक्ट्रॉन को निकाला जाए तो प्रोटॉनों की संख्या इलेक्ट्रॉन की अपेक्षा बढ़ जाएगा, तो प्रोटॉन बढ़ेगा तो प्लस चार्ज हो जाएगा। और अगर इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया जाए, ले लिया जाए, अगर ये ले लेता है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? तो यहाँ पर प्रोटॉन की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ जाएगा। और जब इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन पर होता है माइनस चार्ज, तो ये पर आ जाएगा माइनस चार्ज। आया समझ में? तो इलेक्ट्रॉन अगर ग्रहण करते हैं तो आएगा ऋण आयन, और इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं तो होता है धन आयन। क्लियर है? धन आयन और ऋण आयन अच्छे समझ में आ गया होगा आप लोग को। अब यहाँ पर बात होती है कि सर आवेश क्या होता है, आवेश किसको बोलते हैं। तो सबसे पहले इसको एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर इसको क्लीन करके आपको बताते हैं। अब यहाँ पर हम लोग आवेश देखेंगे। आवेश, तो एक बात बता दें कि आवेश का खोज थेल्स नामक वैज्ञानिक ने किए थे। थेल्स जो गणितज्ञ हैं, आप लोग तो टेंथ क्लास में थेल्स पर में पढ़ना है, वही थेल्स साहब ने आवेश का खोज किए थे, ठीक है। और एक और वैज्ञानिक है जो पतंग उड़ा रहे थे, उनके बारे में ट्वेल्थ क्लास में चर्चा करना है, यहाँ विशेष चर्चा नहीं है। तो इसका खोज कौन किए थे? थेल्स, लगभग 600 ईसा पूर्व पहले, 600 ईसा पूर्व पहले, ठीक है। तो अब है कि आवेश है क्या, आवेश हम लोग कहते किसको हैं? तो आवेश किसी वस्तु का या किसी पदार्थ का एक गुण है। आवेश किसी पदार्थ का एक गुण है जिसकी उपस्थिति के कारण, जिसके उपस्थिति के कारण उसमें एक विशेष प्रकार का बल कार्य करता है, एक विशेष प्रकार का बल कार्य करता है जो किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करते है या प्रतिकर्षित करता है, उसे हम लोग आवेश कहते हैं। क्या कहते हैं? और ये काम हम लोग बचपन में बहुत बार किए हैं। जैसे कि हम लोग क्या करते थे कि कागज़ छोटा छोटा टुकड़ा में बांट देते थे और कलम को अपने बाल में इस तरह से रगड़ करके धूल कण को इस तरह से उठाया करते थे, है ना। देखो इसमें सट गया है, आप लोग दिखेगा नहीं, लेकिन इसमें क्या हुआ है, सट गया है। तो जब ये रगड़ खाता है तो रगड़ खाने के कारण इसका कण इस पर या इसका कण इस पर चला जाता है, तो इस पर एक आवेश उत्पन्न हो जाता है। क्या उत्पन्न हो जाता है? और वो आवेश क्या करता है, किसी वस्तु को या तो अपनी ओर आकर्षित करेगी या किसी वस्तु को अपनी से प्रतिकर्षित करती है। तो आकर्षित कब होता है, प्रतिकर्षित कब होता है, इस चीज़ को भी आपको समझाएंगे, ठीक है। तो यहाँ चलिए देखते हैं आवेश क्या होता है, समझ में आ गया। <coughs> आवेश किसी पदार्थ का एक गुण है जिसकी उपस्थिति के कारण इसमें एक विशेष प्रकार का बल कार्य करता है जो किसी भी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित या प्रतिकर्षित करता है। किसी भी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित या प्रतिकर्षित करता है। तो आवेश का खोज कौन किए थे? थेल्स, ठीक है ना। कौन किए थे थेल्स? कौन किए थे जी? थेल्स साहब किए थे, लगभग 600 ईसा पूर्व पहले। तो आवेश क्या है, अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया है। आवेश होते हैं दो प्रकार के। आवेश कितने प्रकार के होते हैं? एक होता है धन आवेश और एक होता है ऋण आवेश। इसको प्लस चार्ज, इसको माइनस चार्ज बोलते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव। क्लियर है ना? अब है कि धन आवेश किसे कहेंगे? तो धन आवेश कैसे उत्पन्न हो रहा था आप लोगों को पता है? किसी परमाणु से जब इलेक्ट्रॉन का त्याग हो रहा था, इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा था, तो छोड़ने पर उस पर कौन सा चल रहा था? प्लस चल रहा था ना। तो हम इसको कैसे डिफाइन करेंगे? यदि कोई पदार्थ इलेक्ट्रॉन त्यागता है तो त्यागने से जो आवेश उत्पन्न होता है, इलेक्ट्रॉन त्यागने से जो आवेश उत्पन्न होता है, उस आवेश को हम बोलते हैं धन आवेश। क्या बोलते हैं? और यदि कोई पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, ग्रहण करके जो आवेश उत्पन्न करता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर जो आवेश उत्पन्न करेगा वो क्या कहलाता है? इलेक्ट्रॉन त्याग कर, इलेक्ट्रॉन त्यागने से क्या मिलेगा? इलेक्ट्रॉन त्यागने से मिलेगा हम लोग को धन आवेश। और इलेक्ट्रॉन का यदि कोई ग्रहण करता है तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तो क्या मिलेगा? ऋण आवेश। समझ में आया? कोई पदार्थ इलेक्ट्रॉन त्याग कर जो आवेश उत्पन्न करता, आवेश प्राप्त करता है उसको धन, धन आवेश कहते हैं। और कोई पदार्थ या कोई तत्व, पदार्थ भी बोल सकते हैं, तत्व भी बोल सकते हैं, कोई तत्व इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर जो आवेश प्राप्त करता है उसे बोलते हैं ऋण आवेश। क्लियर है? अब यहाँ पर एक बात होती है कि आवेश उत्पन्न क्यों होता है?
आवेश उत्पन्न होता कैसे है? तो हम लोग डायरेक्ट बोलेंगे आवेश उत्पन्न होता है इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप। आवेश उत्पन्न होता है किसके फलस्वरूप? इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप। समझ में आया? जितना इलेक्ट्रॉन त्यागेगा उतना ही धन आवेश होगा, जितना इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा उतना ही ऋण आवेश आएगा। और समझ में ना? तो यहाँ पर खेल किसका चल रहा है? आवेश में खेल किसका चल रहा है? इलेक्ट्रॉन का। इलेक्ट्रॉन यदि ग्रहण करेगा तो ऋण आवेश, इलेक्ट्रॉन त्यागेगा तो क्या हो गया? तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि आवेश उत्पन्न होने के कारण मात्र एक चीज है, वो क्या है? इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण। इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप आवेश उत्पन्न होता है। आवेश कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार। कितने प्रकार के? कौन कौन होगा दो? धन आवेश और ऋण आवेश। धन आवेश किसको बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन त्याग कर जो आवेश प्राप्त करता है, आवेश उत्पन्न करता है, उसको बोलते हैं धन आवेश। इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर जो आवेश प्राप्त करता है उसको बोलते हैं ऋण आवेश। क्लियर है? अब यहाँ पर देखिए, अब एक बात और है, यहाँ पर नोट में लिखा जाता है कि इलेक्ट आवेश जो होता है न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नाश किया जा सकता है। न तो उत्पन्न किया जा सकता है, नहीं नाश किया जाता है। एक से दूसरे में बदला जा सकता है। एक से दूसरे में क्या करते हैं? बदला जा सकता है, बस और कुछ नहीं। कन्वर्ट होता है सिर्फ, क्या होता है? अब देखिए, मान लिया जाए कि सोडियम जो था क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, तो जब एक इलेक्ट्रॉन इसमें आया इसके से, तो यहाँ पर आया था प्लस चार्ज, इलेक्ट्रॉन ग्रहण त्याग रहा है, और ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण क्या आ रहा था? माइनस चार्ज। तो यहाँ पर जो माइनस चार्ज आया, ये जो माइनस चार्ज आ रहा है ये यहीं से ना गया है इसमें, तो इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण के फलस्वरूप माइनस चार्ज आया। अब क्या यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नाश हो गया, खत्म हो गया? अच्छा, यहाँ पर जो ऋण आवेश आ रहा है वो उत्पन्न हुआ है, उत्पन्न नहीं हुआ, यहाँ से यहाँ आया है, इसके कारण यहाँ पर क्या आवेश आ गया। समझ में आया? कोई दिक्कत? तो हम बोल सकते हैं कि आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और नहीं नष्ट किया जाता है। इसे हम लोग आवेश संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। कोई पूछ देगा आवेश संरक्षण का सिद्धांत क्या है, तो हम लोग बोलेंगे आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। इसी को आवेश संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। आवेश संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। क्लियर है ना? चलिए नोट कर लीजिए इसको।
अब यहाँ पर बात होगा कि आवेश का एस आई मात्रा क्या है। आवेश का एस आई मात्रा क्या है, तो हम लोग बोला कूलाम। क्या होता है? कूलाम होता है। क्या होता है? कूलाम। इसको सी से सूचित करते हैं। क्या जिसे? सी से, C for coulomb, C for coulomb. तो आवेश का एसआई मात्रा क्या होता है? कूलाम होता है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि एक इलेक्ट्रॉन पर कितना कूलाम का आवेश होता है। एक इलेक्ट्रॉन पर, एक इलेक्ट, चलो नीचे लिखते हैं, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? आवेश होता है तो मेरा आंसर होगा 1.6 point six into ten to the power minus उन्नीस कूलाम। कितना होगा? 1.6 point six into ten to the power minus ninety coulomb. Nineteen, nineteen नहीं नाइनटीन कूलाम होता है ना, माइनस नाइनटीन। ये होता है ऋण आवेश। क्या होता है जी? अगर यही आपका प्रोटॉन पर बोला होता तो प्रोटॉन पर बोले तो 1.6 point six into ten to the power minus उन्नीस कूलाम धन आवेश। ये ऋण आवेश है, अगर प्रोटॉन रहेगा तो बोलेंगे धन आवेश। क्लियर है? इलेक्ट्रॉन के लिए ऋण आवेश बोलना है और प्रोटॉन के लिए धन आवेश बोलना है। क्लियर? अब देखिए यहाँ पर आवेश का खोज कैसे किया गया था, इसके बारे में हम लोग थोड़ा बहुत चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, तो पहले इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर इसको क्लीन करते हैं। तो चलिए देखते हैं आवेश के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। देखिए सबसे पहले एक रेशम का कपड़ा लेना, मान लीजिए ये रेशम का कपड़ा है, है ना, ये रेशम का कपड़ा है, रेशम का कपड़ा। एक लेते हैं कांच, कांच का छड़, कांच का छड़, ये कांच का छड़, ये रेशम का क्या है, कपड़ा है। तो जब इन दोनों को आपस में संपर्क कराया जाता है, घर्षण कराया जाता है, तो आप लोग देखे होंगे कि जो छड़ दिखाई दे रहा है, किनारा दिखाई दे रहा है ना, ये किनारा पर रेशम का कुछ कण आके सड़ जाते हैं, आते हैं ना, क्या होते हैं, इसका कुछ कण रगड़ कर कपड़ा, तो कपड़ा का कुछ कण नहीं आ जाएगा इस पर, कोरवा पर आता है ना, कि कोर पर चलाता है कण। तो जब ये इलेक्ट्रॉन को क्या किया, यहाँ से ग्रहण कर रहा है। इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है? आई क्या कर रहा है? तो इस पर कौन सा चार्ज आएगा? इस पर कौन सा चार्ज आएगा? माइनस चार्ज आएगा। तो यहाँ पर देखो यही इसके कारण क्या होने लगा कि इस पर माइनस चार्ज आया तो क्या हुआ है कि ये किसी चीज़ को आकर्षित करने लगा। किसी चीज़ को क्या करने लगा? अपनी ओर आकर्षित करने लगा। तो आकर्षित करने के कारण लोग पता लगाए कि आखिर में आकर्षित कर क्यों रहा है। तो ये आकर्षित कर रहा था आवेश के कारण। किस कारण? तो यहाँ पर मिला कि आवेश का पता चला था यहीं से। फिर एक होता है एनोबाइट, एनो, हाँ एनोबाइट होता है ना, एनोबाइट का छड़ होता है, एक होता है ऊन, ठीक है। तो जब ऊन को, ये मान लो कि ऊन है ऐसे, और एनो, एनोबाइट का एक अच्छा छड़ है, अब इन दोनों को लगा गया तो इसका कण अब किस पर चला गया, इसका कण, तो ये हो गया प्लस चार्ज, ये हो गया। अब क्या यहाँ पर ये माइनस चार्ज आ गया, इस पर प्लस चार्ज हो गया। तो ऐसे स्थिति में क्या हुआ यहाँ पे कि दोनों पर आवेश हुआ। एक हो रहा है कि कोई वस्तु यहाँ पर था, इस वस्तु को कोई कर रहा है कि अपनी ओर खींच रहा है, और ये कर रहा है कि हम हटा देंगे, प्रतिकर्षित कर रहा है या आकर्षित कर रहा है। ये आकर्षित है, ये क्या कर रहा है, प्रतिकर्षित कर रहा है। तो यहाँ पर आवेश दोनों में उत्पन्न हुआ था, दोनों में आवेश उत्पन्न हुआ था, इसमें भी हुआ था और इसमें भी हुआ था। क्योंकि ये अगर इसको देता है तो इस पर तो प्लस चार्ज होगा ही, और ये लेता तो इस पर माइनस चार्ज आएगा, तो आवेश तो दोनों में उत्पन्न हो रहा है जी। अब यहाँ पर क्या किया गया कि ये वाला घन आवेश और ये वाला घन आवेश को एक जगह सटाया गया। अब यहाँ पर लाया गया एनो एनोबाइट का छड़। तो जब एनोबाइट का छड़ आया तो उस पर भी प्लस चार्ज था, इस पर भी प्लस चार्ज था, तो ये दोनों एक दूसरे को प्रतिकर्षित करने लगे। प्रतिकर्षित मतलब ये कह रहा था एनोबाइट वाला कि तुम भागो, और रेशम का कपड़ा करा एनोबाइट के छड़ को कि तुम भागो, यानी एक दूसरे को प्रतिकर्षित कर रहे थे। क्या कर रहे थे? वो धक्का दे रहा है इसको, ये धक्का दे रहा था इसको। लेकिन जब उल्टा किया गया कि यहाँ पर जो एनोबाइट का छड़ था इसको कांच के छड़ के पास लाया गया, तो कांच के छड़ के पास था माइनस चार्ज, क्या था, और इसके पास था प्लस चार्ज। तो जब इन दोनों को आपस में एक दूसरे के संपर्क में लाया गया तो इन दोनों को बीच में आकर्षण का बल लगा। कौन सा बल लगा? आकर्षण बल।
यानी ये खींच रहा है इसको और ये खींच रहा है इसको। तो यहाँ पर है था प्लस, ये था माइनस। तो लोग यहाँ पर पता लगाएं कि समान आवेश वाला जो पदार्थ होते हैं, कौन? समान आवेश वाला जो पदार्थ होते हैं वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। समान आवेश वाले पदार्थ या कोई भी वस्तु हो, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। क्लियर है? और असमान आवेश वाला जो पदार्थ है वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। क्या करते हैं? तो समझ में आ गया यहाँ पर कि नहीं आया? अब देखो कौन वस्तु किसको अपनी ओर आकर्षित करेगा। अगर आवेश धन आयन हो तो ऋण आयन वाला को अपनी ओर आकर्षित करेगा, अगर ऋण आयन हो तो धन आयन वाला को अपनी ओर आकर्षित करेगा। और यदि कोई वस्तु एक दूसरे को हटा रहा है तो समझना है कि दोनों पर एक समान आवेश है, या तो दोनों पर धन आवेश है या तो दोनों पर ऋण आवेश है। और यही केस के कारण ये क्या करते हैं, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। आकर्षित कब करेंगे? जब एक दूसरे को असमान आवेश वाले हों, एक पर प्लस चार्ज और एक पर, तब जाके ये क्या करेंगे, एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। और जब दोनों पर एक समान आवेश हो तो वैसे स्थिति में क्या होगा, प्रतिकर्षित होगा। अब यहाँ पर बात हो सर, क्या खाली प्लसे वाला, दोनों प्लसे वाला है तो प्रतिकर्षित करता है, माइनस वाला नहीं करता है। तो माइनस वाला भी वही काम करेगा जो प्लस वाला कर रहा था। माइनस वाला यदि माइनस वाला के पास लाया जाए, ये कांच के छड़ को यदि इसके संपर्क में लाया जाएगा <coughs> तो संपर्क में लाने के बाद इन दोनों को बीच में प्रतिकर्षण बल लगेगा। कौन सा बल लगेगा? यानी यहाँ पर जो ऊन का ऊन है, ये क्या है, अब एनोबाइट है, एनोबाइट का छड़ है। तो ऊन जो है होगा वो कांच को छड़ को हटाएगा और कांच का छड़ ऊन को हटाएगा। तो इस प्रकार ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, एक दूसरे को क्या करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे। क्लियर है? तो आकर्षण कब होगा, प्रतिकर्षण कब होगा, समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पर है कि आवेश जो होता है वो कब उत्पन्न होता है, इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के फलस्वरूप। जब इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण होगा तब आवेश उत्पन्न होगा, और इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण नहीं होगा तो आवेश उत्पन्न नहीं होगा। I hope कि आप लोग आवेश तक बहुत अच्छे से समझ में आ गया हो आप लोग को। अब हम लोग पढ़ेंगे चालक और कुचालक पदार्थ। सबसे पहले विद्युत धारा के बारे में आप जानिए विद्युत धारा होता क्या है, विद्युत धारा होता क्या है इसके बारे में समझिए। चलिए, देखिए, इलेक्ट्रॉनों के सतत प्रवाह की यानी आवेशों के सतत प्रवाह को, आवेशों के सतत प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। धारा का मतलब क्या होता है? लगातार बहना चाहिए। लगातार क्या होना चाहिए? अगर नदी से पानी लगातार आ रहा है तो हम लोग बोलते हैं धारा आ रहा है, धारा, पानी का धारा है। लेकिन मान लिया कि अभी थोड़ा सा आया, फिर बाद में आया, फिर बाद में आया, तो उसको पानी का धारा नहीं कहेंगे। पानी का धारा, धारा का मतलब होता है लगातार प्रवाह हो। लगातार क्या हो? तो वही कह रहे आवेशों के सतत प्रवाह, सतत मतलब लगातार, सतत का मतलब तो आवेशों के सतत प्रवाह को क्या कहेंगे? विद्युत धारा कहते हैं। क्या कहते हैं? चलिए टाइम काफ़ी हो चुका है, आज की क्लास हम लोग यहीं पर समाप्त करेंगे। आप पढ़ेंगे हम लोग अगले वीडियो में विद्युत धारा से लेकर के फिर से आगे पढ़ाएंगे आप लोग को। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छे लगे तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो को देख सकें और फ़ायदा उठा सकें। Thanks for watching.